स्वागत है दोस्तों आपके अपने YouTube channel ultimate LAKSHYA innovative learning में। तो दोस्तों जैसा कि हमने फिज़िक्स का क्लास बीच में एक दिन इंटरप्ट हुआ था, माफ़ी चाहूँगा उसके लिए। आज से फिर से स्टार्ट कर रहा हूँ, रिज्यूम कर रहा हूँ उसको। तो उस दिन जो है हमारा स्टार्ट हुआ था साउंड। साउंड को का मैंने कुछ आपको कैरेक्टरिस्टिक्स, प्रोपागेशन ये सब बता दिया सा था, स्पीड वगैरह कैसे आपको डिपेंड करता है, ये सब हो चुकी थी। आज जो है हम लोग साउंड का दूसरा पार्ट पढ़ेंगे, ठीक है। जो अगला पोर्शंस बचे हुए हैं, अब ये लास्ट है, इसके बाद आपका साउंड ख़त्म हो जाएगा। तो फिर हम लोग स्टार्टिंग से पकड़ेंगे, यूनिट एंड डायमेंशन से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो देखिए साउंड का जो सेकंड पार्ट है अब हम शुरू करने जा रहे हैं, उसमें क्या आता है, range of hearing of sound. अब कुछ हम लोग देखेंगे कि साउंड का क्या एप्लीकेशंस है, कैसे क्या यूज़ होता है, क्या है वो, उससे रिलेटेड कैसे क्वेश्चंस आते हैं, ये सब देखेंगे, ठीक है। कल तो पहले साउंड का जो है हम लोग कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। देखिए सिर्फ टॉपिक को पढ़ लेने से नहीं होगा, उससे रिलेटेड आपको क्वेश्चंस करने होंगे ज़्यादा से ज़्यादा। तो इसलिए जैसे कि मैं हर एक अपने चैप्टर के बाद क्वेश्चंस कराता हूँ, फिजिक्स में भी हम वैसा ही करेंगे। कुछ प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन देखेंगे साउंड का, उसके बाद जो है हम लोग अगले टॉपिक की तरफ चलेंगे। तो देखिए range of hearing of sound मतलब जो सुनने की जो कैपेसिटी होती है उसका रेंज क्या होता है। तो ऑडिबल रेंज का मतलब हुआ वो रेंज जो इंसान सुन सकता है, ठीक है, जो हम लोग सुन सकते हैं उसको क्या बोलते हैं, ऑडिबल रेंज, ठीक है। तो वो हुआ ऑडिबल रेंज। तो ह्यूमन बीइंग्स के लिए वो क्या होता है आपका twenty hertz to twenty thousand hertz, ठीक है। One hertz is equal to one cycle हमको पता है। हर्ट्ज जो है किसका यूनिट है, कल हमने देखा था कि हर्ट्ज जो है वो फ्रीक्वेंसी का ऐसा यूनिट है। तो इसलिए बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज के बीच के जो साउंड होते हैं हम लोग उसी को सुन सकते हैं, ठीक है। उसके बाहर या उसके भीतर हम लोग कुछ नहीं सुन सकते। तो जो बीस हर्ट्ज के नीचे है उसको हम लोग बोलते हैं इंफ्रासोनिक, और जो बीस हज़ार हर्ट्ज के ऊपर है उसको हम लोग बोलते हैं अल्ट्रासोनिक। याद रहेगा, बीस हज़ार के नीचे वाले को क्या बोलते हैं, अल्ट्रासोनिक, ठीक है। बीस हज़ार के ऊपर बीस हज़ार, बीस हज़ार हर्ट्ज, ठीक है, यानी बीस किलो हर्ट्ज के ऊपर जो होगा ना उसको हम लोग क्या बोलेंगे, अल्ट्रासोनिक, ठीक है, याद रहेगा। और आपको जो बीस हर्ट्ज से नीचे है उसको क्या बोलेंगे, इंफ्रासोनिक। तो देखिए इसके कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे दिए हुए हैं, ठीक है। तो एग्जाम्पल है तुम्हारा राइ-, आपका राइनोसोरस जो है वो आपको बीस हर्ट्ज से नीचे का भी जो होता है वो सुन सकता है, व्हेल मछली, फिर आपका एलिफेंट, ये सब का क्या होता है जो कैपेसिटी होता है वह ट्वेंटी हर्ट्ज के नीचे को सुन सकता है, इंफ्रासोनिक साउंड को सुन सकता है। उसके बाद बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज हो गए हम। अच्छा, अल्ट्रासोनिक जो होता है जो बीस हज़ार के ऊपर सुन सकता है उसमें आ जाता है आपका बैट, चमगादड़, डॉग, कैट, डॉल्फिन, ये सब आता है, ठीक है। तो याद रहेगा, एक कौन सा है इंफ्रासोनिक, एक है अल्ट्रासोनिक। आपको इसके एग्जाम्पल्स याद होने चाहिए, एग्जाम्पल्स बहुत एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल्स जो है आपको बहुत पूछे जाते हैं, इसलिए एग्जाम्पल्स आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अब है अल्ट्रासाउंड साउंड जो है, अल्ट्रासोनिक से ही अल्ट्रासाउंड बना है। अल्ट्रासाउंड है हाई फ्रिक्वेंसी वेव, ठीक है। अब ऐसे भी बीस हज़ार के ऊपर हर्ज के ऊपर का जो है वही होता है आपको अल्ट्रासोनिक। तो अल्ट्रासाउंड जो है हाई फ्रिक्वेंसी वेव है। They are able to travel along well definite path even in presence of obstacle. अगर इसके बीच में कुछ बाधाएं, कुछ ऑब्स्टिकल्स भी आ जाएंगी तो वो ट्रेवल करेगा, ठीक है। अल्ट्रासाउंड जो है बहुत यूज़फुल है इंडस्ट्रियल पर्पज़ के लिए और मेडिकल पर्पज़ के लिए। तो देखते हैं कुछ अल्ट्रासाउंड्स के एप्लीकेशन जो एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाते हैं। तो ultrasound can be use to detect cracks and flaws in metal block. Metal का जो ब्लॉक होता है, जो मेटल के लोहे का मान लीजिए कुछ बना हुआ है या कुछ भी मेटल का बना हुआ है, तो उस मेटल के अंदर अगर कुछ क्रैक्स है या कुछ फ्लॉज है तो उसको किस तरह से चेक करते हैं, अल्ट्रासाउंड से चेक करते हैं, ठीक है। अच्छा, अल्ट्रासाउंड जो है वह ज़्यादातर यूज़ होता है clean part located in hard to reach places, for example spiral tube, odd shaped parts, electronic components. तो ये सब को जो साफ़ करने में जो है ना हमको अल्ट्रासाउंड का यूज़ पड़ता है, क्योंकि हम जो है वहाँ तक नहीं पहुँच सकते हैं, उसको एक्सेस नहीं कर सकते हैं। Ultrasonic wave are made to reflect from various part of heart and form the image of the heart. उसके बाद क्या हुआ कि अल्ट्रासोनिक को जो है हम लोग हार्ट में डिफरेंट एरिया से रिफ्लेक्ट कराते हैं और इससे हार्ट का जो है इमेज हम लोग को मिलता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंडोकार्डि इकोकार्डियोग्राफी। आपने सुना होगा कि कभी-कभी बोला जाता है कि आपको जो है इकोकार्डियोग्राफी कराना पड़ेगा, यानी हार्ट का जो है वो पूरा इमेज ये ले लेता है, इसमें काम आता है आपका ultrasonic wave ultrasound. Ultrasound scanner is an instrument which use ultrasonic wave for getting image of internal organs of human body. Ultrasonic sound scanner जो है वो अल्ट्रासोनिक वेव को भेज के अंदर के ऑर्गन्स का इमेज को कैप्चर कर लेते हैं, ठीक है। It helps the doctor to detect abnormalities such as stone in gall bladder and kidneys in kidneys और tumour in different organs. This is called ultrasonography. Ultrasonography क्या करता है, इंटरनल ऑर्गन्स के पिक्चर को कैप्चर करता है, जिससे डॉक्टर्स लोग काफ़ी यूज़ करते हैं। जैसे अगर किडनी में या गॉल ब्लैडर में अगर स्टोन है, पथरी है, तो उसको फाइंड करते हैं। अगर किसी ऑर्गन्स में ट्यूमर्स हो गए हैं तो उसको फाइंड कर लेते हैं, ठीक है। अच्छा, ultrasound may be employed to break small stones formed in the kidney. और अगर किडनी में आपका स्टोन बन गया है तो उसको अल्ट्रासाउंड सोनिक वेव जो है वह उसको चूर कर देता है, मतलब उसको फाइन ग्रेन्स में कन्वर्ट कर देता है, जो यूरिन के सहारे हमारे शरीर से आउट हो जाते हैं। तो आपने देखा कि अल्ट्रासाउंड कितने यूज़फुल है और इसका कितना आज के डेट में इंडस्ट्रियल और मेडिकल पर्पज़ पे यूज़ किया जाता है, राइट। चलिए अब देखिए, अब इसका एक और जो आपका साउंड का एक और जो एग्जाम मतलब एप्लीकेशन है वो है आपका सोनार। नाम सुना होगा आपने, सोनार। सोनार का मतलब होता है sound navigation and ranging sonar, ठीक है। Sound, sound navigation and ranging, इससे आपको पता चल रहा होगा कि साउंड के थ्रू जो है हम लोग नेविगेशन करते हैं। तो sonar is a device that use, uses ultrasonic wave to measure the distance, direction and speed of under water object. Sonar जो है वह शिप यूज़ करते हैं अंडर वाटर कुछ भी चीज़ों को देखने के लिए, मेज़र करने के लिए कि कितना डिस्टेंस है, किस डायरेक्शन में चल रहा है। Sonar consist of transmitter and detector. इसमें क्या होता है, ट्रांसमीटर होता है और डिटेक्टर होता है, ठीक है, जो बोट में इंस्टॉल होता है। तो ट्रांसमीटर क्या करता है, आपको अल्ट्रासोनिक वेव छोड़ता है और जो किसी ऑब्स्टेकल यानी किसी बाधा है, किसी पत्थर वगैरह से टकरा के वापस आती है तो डिटेक्टर उसको क्या करता है, डिटेक्ट करता है। और इससे हम पता कर लेते हैं कि इस कितनी दूरी पे है। तो detector converts ultrasonic wave into electric signal. Detector क्या करेगा, अल्ट्रासोनिक को इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट कर देगा, विच आर अप्रोप्रिएटली इंटरप्रेटेड, ठीक है। तो इस टाइप से जो है डिटेक्टर हमारा काम करता है, ठीक है। अच्छा, जो अगला है आपका the detector, the distance of the object that reflect the sound wave can be calculated by knowing the speed of sound in water and the time interval between transmission and reception of the ultrasound. अच्छा, ये क्या होता है कि डिस्टेंस भी पता कर लेता है कि कितना डिस्टेंस से जो है आवाज़ आ रही है या जा रही है, और ट्रांसमिशन और रिसेप्शन के बीच का जो है क्या टाइम इंटरवल है। तो इससे हम ये भी पता कर लेते हैं कि हमारा एक बोट जो है किस स्पीड से चल रहा है, ठीक है। तो ये हुआ सोनार। सोनार का यूज़ अगर पूछा जाए तो क्या इसमें जो मेन क्वेश्चन आता है वो बोलता है शिप जो है वह साउंड के थ्रू नेविगेशन करता है, उसको क्या बोलते हैं, तो सिंपल सोनार बोलते हैं। दूसरा क्वेश्चन इसमें आता है कि सोनार में क्या-क्या चीज़ें होती है, क्या-क्या कंपोनेंट्स होती है। तो एक हो गया आपका ट्रांसमीटर जो अल्ट्रासोनिक वेव रिलीज करता है, और दूसरा डिटेक्टर जो क्या करता है, अल्ट्रासोनिक वेव जो रिफ्लेक्ट होके आया उसको एक्सेप्ट करता है और उसको जो अल्ट्रासोनिक वेव को कन्वर्ट कर देता है किसमें, इलेक्ट्रिक सिग्नल में। ओके, बस इससे ज़्यादा जो है सोनार से आपका क्वेश्चंस नहीं आते हैं। ओके, हाँ, तो ये देखिए, ये आपका पिक्चर है, ये है आपका अल्ट्रासोनिक वेव जो आपका ट्रांसमीटर है, जहाँ से आपका ये वेव जो है निकला। मान लीजिए यहाँ कुछ आपका सी बेड है तो यहाँ से वो टकरा है। सी बेड मतलब होता है नीचे का जो मिट्टी वगैरह होते हैं, कुछ जी पौधे वगैरह पाए जाते हैं पानी के अंदर, पत्थर वगैरह हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं। अब यहाँ से ये जो है अल्ट्रासोनिक रिफ्लेक्ट हुआ और ये एक्सेप्टर जो होता है डिटेक्टर, डिटेक्टर इसको एक्सेप्ट किया और इसको कन्वर्ट कर देता है किसमें, आपको इलेक्ट्रिक सिग्नल में, जो हमें जो है वहाँ पे पता चल जाता है कि क्या सिचुएशन है अभी, ठीक है। तो इस तरह से जो है ये वर्क करता है, ठीक है।
अब देखिए, let the time interval between transmission and reception, transmit wave गया, ये वेव यहाँ से आया यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक गया, तो ये दो टाइम होगा ना। तो देखिए, तो क्या करना है कि the time interval between the transmission, transmit होके गया, टकरा के रिसेप्शन आया, उसको अगर टी मानते हैं और speed of sound through sea water be V मानते हैं, स्पीड साउंड का जो है वो पानी में स्पीड क्या मानते हैं, वी, तो टोटल डिस्टेंस क्या होगा, टू डी। मान लीजिए अगर इसको हमने, एक मिनट इसको पहले आप वो करिए, वन सेक, मान लीजिए ये अगर डिस्टेंस डी हुआ ये, तो ये भी तो डी होगा, तो टोटल डिस्टेंस आपका क्या होगा, टू डी। टोटल डिस्टेंस क्या होगा, टू डी, और स्पीड क्या है आपका, वी, तो डिस्टेंस इज इक्वल्स टू क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम, ठीक है। तो इस तरह से जो है हम लोग डिस्टेंस फाइंड करते हैं। तो the above method is called echo ranging, इसको क्या बोलते हैं, echo ranging. The sonar technique is use to determine depth of the sea and to locate under water hills, valleys, submarines, iceberg, sunscreens, E T C. तो ये सब फाइंड करते हैं इससे, ठीक है, पता चल गया आपको। चलिए अब है अल्ट्रासाउंड। अल्ट्रासाउंड तो देख लिया, अब अल्ट्रासोनिक साउंड के बारे में देखेंगे। तो फ्रीक्वेंसी हायर देन बीस kilo hertz is are called ultrasonic और अल्ट्रासाउंड, जो हमने अभी पढ़ा, एग्जाम्पल भी हमने देख लिए थे, एप्लीकेशंस भी हमारे सामने आ गए थे, क्या क्या एप्लीकेशंस हैं, ठीक है। अब इसके बाद आ जाता है आपका मैक नंबर। एग्जाम में भी आता होगा कि मैक नंबर क्या है। तो the ratio of speed of a body that and that of sound in air, उस बॉडी का स्पीड क्या है और साउंड का स्पीड क्या है एयर में, is however called Mach number of that body. If the Mach number of a body is more than one, it is clear that the body has supersonic speed. अगर हम मैक नंबर वन से ज़्यादा है, इसका मतलब स्पीड ऑफ साउंड से जो है बॉडी का साउंड जो है वह ज़्यादा है, तो इसका मतलब क्या हुआ, वह सुपरसोनिक हुआ। यही हुआ ना। अब बॉडी का स्पीड ये है, साउंड का स्पीड ये है, अगर ये ग्रेटर देन वन हुआ मतलब बी जो है इस एस से ज़्यादा है, तो जब बी ज़्यादा है इसका मतलब जो है वो जो है सुपरसोनिक स्पीड से चल रही है, ठीक है। अब आता है आपका रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड को बोलते हैं इको। वहाँ जो आपने देखा वो आपका वेव रिफ्लेक्ट हुआ था। अब कभी-कभी आप जाते होंगे कभी पहाड़ वहाड़ के पास या फिर किसी बंद रूम में, बड़े से बंद रूम में अगर आप ज़ोर से चिल्लाते हो तो वही आवाज़ कुछ देर तक आपको वापस सुनाई पड़ता है। तो इस फेनोमेना को क्या बोलते हैं, ये जो घटनाएँ हैं इस घटनाएँ को क्या बोलते हैं आपको, इको, ठीक है। तो इको जो है वह क्या होता है, the reflection of sound that arrives at the listener with a delay after the direct sound. The sensation of sound persist in our brain about 0.1 second. और वो जो साउंड गूंजता है वो गूंज आपको 0.1 सेकेंड तक उसका सेंसेशन आपको पता चलता रहेगा, ठीक है। तो उसके लिए जो मिनिमम डिस्टेंस चाहिए वह क्या होता है, 17.2 मीटर पर सेकेंड, यानी एक सेकेंड में जो है वो कितना करेगा, 17.2 मीटर कवर करेगा। तभी जो है वो distance will be change with the temperature of air होता ही है। द मिनिमम डिस्टेंस कितना चाहिए आपको, 17.2, तभी जो है आपका वह इको साउंड सुनाई देगा। ठीक है, अब देखिए इको तो आपको समझ में आ गया कि 0.1 सेकेंड तक आपके ब्रेन में उसका सेंसेशन रहेगा, मतलब आपको गूंज पता चलेगा, फील कर पाएंगे आप उसको। मिनिमम डिस्टेंस कितना होना चाहिए, 17.2 मीटर होना चाहिए। तो इससे हमको पता चल गया इको के बारे में। अब आता है रिवर्बरेशन। रिवर्बरेशन क्या होता है, जिस तरह लाइट आपका रिफ्लेक्शन होता है, होता है ना लाइट का रिफ्लेक्शन, उसी तरह इसका भी रिफ्लेक्शन होता होगा क्या। तो जब ये रिफ्लेक्शन होता है तो कभी-कभी क्या होता है, मान लीजिए आप हॉल में बैठे हो तो या फिर कोई रूम में बैठे हो, तो क्या होगा, ये देखिए ये साउंड यहाँ से गया, यहाँ रिफ्लेक्ट होके आया, ये इधर से गया, इधर रिफ्लेक्ट होके इधर आया, इधर जाके इधर जाके, यानी मल्टीपल आपका जो है वह रिफ्लेक्शन होकर के आपके कान तक वो आवाज़ पहुँचेगी। इस कंडीशन में क्या होगा, आपको जो आवाज़ सुनाई देगी वह साफ सुनाई नहीं देगी, वह आपको कैसा हैजी लगेगा, सब स्पष्ट सुनाई नहीं देना देगा और वो जो काफ़ी कंफ्यूजिंग होगा। इसीलिए हम देख, आपने देखा होगा कि जब आप सिनेमा हॉल में जाते हैं तो वहाँ जो सीट्स बनी होती है वह स्पॉन्ज का होता है, और साइड साइड में जो है आपका ये जो ये साइड हुआ, ये साइड या ये साइड, ये सब में क्या लगाया रहता है, कपड़ा। तो वो क्या करता है, साउंड जो रिफ्लेक्ट होता है ना, तो उस साउंड्स को जो है, जो एक्स्ट्रा साउंड्स है वो सबको क्या करता है, वो एब्जॉर्ब कर लेता है, ये पोर्शंस में एब्जॉर्ब कर लेता है, जिसके कारण आपको जो है वो रिवर्बरेशन साउंड गूंजता हुआ समझ में नहीं आता, आप इजीली उसको सुन पाते हो। तो इसीलिए ये याद रखिएगा, रिवर्बरेशन एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, जिसका एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हैं कि सिनेमा हॉल, वहाँ पे आप देखे होंगे कि सीट जो है इसलिए स्पॉन्ज की बनाई होती है ताकि वो साउंड एब्जॉर्ब कर सके, और साइड में जो है पर्दे लगे रहते हैं, जो आपको कपड़ा है वह आपको साउंड को एब्जॉर्ब कर देता है, क्योंकि हार्ड सब्सटेंस अगर होगा तो वह साउंड को रिफ्लेक्ट करेगा, जो हमारे कान तक जाके कन्फ्यूज़न पैदा करेगी। समझ में आ गया? चलिए अब है ऑडिबल रेंज, जो मैंने आपको बताया था अभी। ये देखिए 20 से बीस हज़ार तक आदमी सुन सकता है, उसके 20 के नीचे तक एलिफेंट, जो मैंने एग्जांपल आपको बताया था, और 20 के ऊपर बैट, ये आपको याद रखने हैं। ठीक है, तो यही है आपका एक जो है सबसे बड़ा ऑडिबल रेंज जिसको बोलते हैं वो यही। अच्छा अब देखिए ये डॉग को आपने देखा होगा कि बगल से आप गुजरते हैं तो वह जो है उठ जा, वह अगर सोया हुआ है तो उसकी आंखें खुल जाती है। क्यों? क्योंकि वह जो है आपका ज़्यादा से ज़्यादा जो है साउंड को जो है उसका जो ऑडिबल रेंज है वो इस रेंज में आती है कि इतने कम आवाज़ को भी वो जो है हेयर कर पाती है। ठीक है, चलिए तो आज के लिए आपका साउंड में इतना ही था। इसके बाद जो है आपका अगला जो सेक्शन आएगा वो क्वेश्चंस का आएगा, उसके बाद जो हम लोग यूनिट एंड डायमेंशन में लगे रहेंगे। ठीक है, अभी फिजिक्स का चलता रहेगा, यूट्यूब पे बने रहे और इसका फ़ायदा लें, लाइक सब्सक्राइब करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगले क्लास में। Thank you very much.